वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
जय श्री कृष्णा, राधे राधे। जय हो श्री सूर्य नारायण भगवान की जय। आइए अब हम पौष मास का तीसरा अध्याय सुनते हैं। स्वर्ग और पृथ्वी के बीच जो ब्रह्मांड है उसी के मध्य भाग में सूर्य विराजमान रहते हैं। सूर्य मंडल और ब्रह्मांड 25 करोड़ योजन की दूरी पर स्थित है। मृत अंड अर्थात चेतना शून्य अंड में विराजने के कारण सूर्य को मार्तंड कहा गया है। हिरण्यमय ब्रह्मांड से यह प्रकट हुए हैं, अतः सूर्य हिरण्यगर्भ भी कहे जाते हैं। दिशा, आकाश, अंतरिक्ष लोक, पृथ्वी लोक, स्वर्ग, अपवर्ग, नरक और पाताल, इनका सम्यक प्रकार से विभाजित होना सूर्य पर निर्भर करता है। देवता, मनुष्य, पशु, रेंग कर चलने वाले जंतु, वृक्ष आदि जितने प्राणी हैं उन सब के आत्मा यह सूर्य है। इन्हें नेत्रीय इंद्र का स्वामी कहा गया है। भूमंडल का विस्तार भी इन्हीं से है। इन दोनों लोकों के मध्य भाग में अंतरिक्ष लोक है। प्रकाश फैलाने वाले ग्रहों में श्रेष्ठ भगवान सूर्य इसी के मध्य भाग में विराजमान रहते हैं। उत्तरायण होने पर इनकी गति मंद पड़ जाती है। अपने प्रचंड तेज से त्रिलोकी को प्रकाशमान करते हुए ये सदा तपते रहते हैं। इनका ये उत्तरायण स्थान बहुत ऊंचा है। ये जब इस स्थान पर आते हैं तब दिन बढ़ने लगता है और फिर जिस समय दक्षिणायन मार्ग पर चलते हैं तब इनकी गति में तीव्रता आ जाती है। इसका यह स्थान नीचा है। जब इस स्थान पर चलते हैं तब दिन छोटे होने लगते हैं। सूर्य का तीसरा स्थान विषुवत कहलाता है। इस पर चलते समय इनकी गति में समानता आ जाती है क्योंकि यह स्थान सर्वत्र समतल है। इस पर चलते समय दिन के परिमाण में कोई खास अंतर नहीं रहता। जिस समय सूर्य मेष और तुला राशि पर आते हैं उस समय दिन और रात में प्राय समानता आ जाती है। जब ये वृक्ष आदि पांच राशियों में रहते हैं तब दिन के मान में वृद्धि हो जाती है और रातें छोटी होने लगती है। जब वृश्चिक आदि पांच राशियों में चलते हैं तब दिन और रात में विपरीत परिवर्तन होने लगता है।
अब सूर्य की श्रेष्ठ गति का वर्णन सुनेंगे। ये शीघ्र और मंद आदि तीन प्रकार की गति से चलते हैं। सभी ग्रहों के स्थान तीन हैं। स्थानों के नाम है जारदगव, ऐरावत और वैश्वानर। जारदगव मध्य में है, ऐरावत उत्तर में है और वैश्वानर दक्षिण में है। प्रत्येक स्थान में तीन विधियां हैं। अश्वनी, भरणी और कृतिका को नाग विधि कहते हैं। रोहिणी, मृगशिरा और आद्रा ये गज विधि कहलाते हैं। पुण्य, पुनर्वसु, आश्लेषा ये ऐरावती विधि कहलाती है। ये तीन विधियां उत्तर मार्ग कही जाती है। मघा, पूर्वा फाल्गुनी और उत्तरा फाल्गुनी आर्ष भी विधि है। अस्त, चित्रा और स्वाति गोविधि कहलाती है। विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा को जारदगवी विधि कहा गया है। ये तीन विधियां मध्यम भाग कहलाती है। मूल, पूर्वाषाढ़ और उत्तराषाढ़ इनकी संज्ञा है। अज विधि है। श्रवण, घनिष्ठा और शतभिषा को मृगविधि कहते हैं। इन तीन विधियों को दक्षिण मार्ग कहा जाता है। जब सूर्य का रथ उत्तरायण मार्ग पर रहता है, दोनों पहिए पवन रूपी पाश से बंध कर ध्रुव द्वारा खींचे जाते हैं, उस समय सूर्य की आरोहण गति कहलाती है। मंडल के भीतर से रथ चलता है। इस मंद गति से दिन क्रम से बढ़ने लगता है, रात्रि छोटी होने लगती है। यही सोमायन का क्रम है। इसी प्रकार जब सूर्य का रथ दक्षिणायन मार्ग पर पाश द्वारा खींचा जाता है तब उसे अवरोहण कहते हैं। मंडल के बारह से गति होती है। उस समय सूर्य की चाल बहुत तेज हो जाती है। दिन का क्रम ह्रास और रात्रि की वृद्धि होने लगती है। विषुव मार्ग पर सूर्य का रथ पाश द्वारा किसी ओर नहीं खींचा जाता, साम्य रहता है। मंडल के मध्य भाग में सूर्य विराजमान रहते हैं, इसलिए रात और दिन दोनों का बराबर मान रहता है। जब ध्रुव की आज्ञा मानकर पवन और पाश सूर्य के रथ को खींचते हैं, उस समय भीतर के मंडलों में ही सूर्य चक्कर लगाता रहता है। पुनः ध्रुव के पाश से मुक्त होते ही सूर्य का रथ बाहर के मंडलों में घूमने लगता है। इस मेरु पर्वत के पूर्व भाग में इंद्र की पुरी देवधानी है। यमराज की महान पुरी संयमनी मेरुगिरी के दक्षिण भाग में है। निम्लोचनी नामक विशाल पुरी में वरुण रहते हैं। यह पुरी सुमेरु पर्वत के पश्चिम भाग में है। विभावरी नाम से प्रसिद्ध चंद्रमा की पुरी सुमेरु पर्वत से उत्तर कही गई है। ब्रह्मवादियों का ऐसा कथन है कि सूर्य इंद्र की पुरी में उदय होते हैं। वे जब संयमनी पुरी में पहुंचते हैं तब दोपहर हो जाती है। निम्लोचनी पुरी में पहुंचने पर सायकाल हो जाता है और जब विभावरी पुरी में सूर्य जाते हैं तब आधी रात का समय हो जाता है। इन सूर्य का सभी देवता सम्मान करते हैं। उन्हीं के नियम को मानकर संपूर्ण प्राणी अपने कार्य में लग जाते हैं। सुमेरु पर्वत पर रहने वालों को सदा मध्याकाल के समान ही समय प्रतीत होता है। यद्यपि सूर्य का रथ सुमेरु को बाएं करके चलता है, किंतु प्रवह वायु की प्रेरणा से दक्षिण को मुड़ जाता है। सूर्य के उदय और अस्त का समय सदा सबके सामने पड़ता है। शेष जितनी दिशाएं और विदिशाएं हैं, वहां रहने वाले प्राणी जब सूर्य को देखते हैं तब उनके लिए वही उदय काल है। जब जहाँ छिप जाते हैं उसी स्थान को वे अस्त स्थान मानते हैं। जिस समय सूर्य इंद्र आदि लोकोपालों की पुरी में पहुंचते हैं उस समय इनके प्रकाश से तीनों लोक प्रकाशित होने लगते हैं। दो विकर्ण, उनके तीन कोण और दो पुरियां, सब में सूर्य की किरण से प्रकाश फैल जाता है। संपूर्ण द्वीप और वर्ष सुमेरुगिरी के उत्तर स्थित है। जो जहाँ सूर्य को उदय होते देखते हैं उनके लिए वही पूर्व दिशा कही गई है। ठीक उनके वाम भाग में मेरु पर्वत पड़ता है। इसी को सिद्धांत माना गया है। हजारों किरणों वाले सूर्य समय और मार्ग के प्रदर्शक हैं। जब ये इंद्र की पुरी में संयमनी पुरी को जाते हैं तब पंद्रह घड़ी में सवा दो करोड़ बारह लाख पचहत्तर हजार योजन का मार्ग इन्हें तय करना पड़ता है। इसी प्रकार वरुण लोक, चंद्रलोक, इंद्रलोक को जाने में समय एवं मार्ग की दूरी का नियम है। सूर्य को कालचक्र, आत्मा और धुमणी भी कहते हैं। समय की जानकारी प्राप्त करने के लिए इनका भ्रमण होता रहता है। चंद्रमा आदि अन्य जितने भी आकाशचारी ग्रह हैं वे नक्षत्रों के साथ उदय और अस्त होते रहते हैं। शक्तिशाली सूर्य को त्रियमयी कहा गया है। इनका रथ एक मुहूर्त में चौंतीस लाख आठ सौ योजन का चक्कर काटता है। इसमें चारों ओर दिशाओं को चारों पुरियां पड़ जाती है। प्रवह नाम की वायु इनके रथ के चक्के को सदा घुमाया करती है। जिस रथ पर सूर्य बैठते हैं उसका एक चक्का एक संवत्सर का रूप है, ऐसा विद्वान पुरुष कहते हैं। बारह अरों, तीन धुरों, छह अवनियों से यह संपन्न है। इस रथ की एक धुरी का सिरा सुमेरु पर्वत के शिखर पर तो दूसरा मानसो उत्तर पर्वत पर है। सूर्य के रथ का पहिया इस प्रकार घूमता है मानो तेल पेरने का यंत्र चक्कर काट रहा हो। यूं मानसो उत्तर पर्वत के ऊपर सूर्य परिभ्रमण करते हैं। इस धुरी में एक अन्य धुरी भी है। इसका परिमाण प्रथम धुरी से चार गुना अधिक है। यह तेल यंत्र की भांति घूमता हुआ ध्रुव लोक तक पहुंच जाता है। सूर्य के रथ पर बैठने की स्थान की लंबाई छत्तीस लाख योजन, चौड़ाई नौ लाख योजन है। सूर्य के रथ का परिमाण कहा गया है। अरुण इस रथ के सारथी हैं। गायत्री आदि सात छंद उत्तम सात घोड़े कहे गए हैं। सारथी द्वारा जोते जाने पर ये घोड़े जगत के कल्याणार्थ महाभाग सूर्य को उन उन स्थानों पर पहुंचाया करते हैं। अरुण गरुड़ के बड़े भाई हैं। सूर्य ने इन सारथी के काम पर नियुक्त कर रखा है। ये सूर्य के आगे उन्हीं की ओर मुख करके बैठते हैं। ऐसे ही अंगूठे के पोरवे के बराबर बाल खिलादि ऋषिगण सूर्य के सामने उपस्थित रहते हैं। इन ऋषियों की संख्या साठ हजार है। सभी सूर्य के सम्मुख होकर परम मनोहर वैदिक मंत्रों के उच्चारण द्वारा स्तुति करते रहते हैं। ऐसे ही अन्य भी जो ऋषि, गंधर्व, अप्सरा, नाग, यक्ष, राक्षस देवता हैं, उनमें से एक देवता एक महीने में सूर्य की उपासना करता है। यूं सात महीनों में सात देवताओं के द्वारा क्रमशः सूर्य की आराधना होती रहती है। सूर्य सर्वव्यापी सुप्रसिद्ध देवता माने गए हैं। ये नौ करोड़ पचास लाख योजन पृथ्वी में नित्य घूमते हैं। प्रत्येक क्षण में दो हजार योजन रथ पार करके जाना इनकी गति का नियम है। भगवान नारायण संपूर्ण प्राणियों का कल्याण करने के लिए जगत में घूमते हैं। साथ ही कर्मों की शुद्धि के लिए अपने वेद में विग्रह को बारह भागों में विभक्त करके वसंत आदि छह ऋतुओं में समुचित रूप से गुणों की व्यवस्था करते रहते हैं। सूर्य आकाश मार्ग में होकर जितने समय में स्वर्ग और पृथ्वी सहित सारे आकाश मंडल का चक्कर लगा जाते हैं, उस समय को वर्ष माना गया है। वर्ष पांच प्रकार के कहे गए हैं: संवत्सर, परिवत्सर, इडावत्सर, अनुवत्सर, इदवत्सर। समय की गति जानने वाले पुरुषों का कहना है कि सूर्य सदा समान रूप से नहीं चलते, इनकी चाल कभी मंद, कभी तीव्र तो कभी सम हो जाती है। सूर्य के एक वर्ष के मार्ग को ये दो पक्षों में, एक महीने के मार्ग को सवा दो महीने में और एक पक्ष के मार्ग को एक दिन में पार कर जाते हैं। तीव्रगामी चंद्रमा निश्चित रूप से भूचक्र में भ्रमण करते रहते हैं। शुक्र सूर्य के साथ साथ चलते हैं, कभी पीछे हो जाते हैं तो कभी आगे हो जाते हैं। इनकी भी तीन प्रकार की गतियां हैं, शीघ्र, मंद और सम। प्राणियों के लिए प्राय ये अनुकूल ही रहते हैं। इन्हें शुभ ग्रह कहा जाता है। सूर्य से दस हजार योजन नीचे राहु मंडल कहा गया है। सिंगिका के गर्भ से इसकी उत्पत्ति हुई है। योग्यता न होने पर भी यह नक्षत्र की भांति विचरण करता रहता है। चंद्रमा और सूर्य ने तो इसे मार डालने का ही प्रयत्न किया था, किंतु भगवान विष्णु की कृपा से इसने अमरत्व और ग्रहत्व प्राप्त कर लिया था। तपते हुए सूर्य का जो यह बिंब दृष्टिगोचर हो रहा है, इसका विस्तार दस योजन है। चंद्रमा बारह हजार योजन के विस्तार में है। तेरह हजार योजन के विस्तार वाला यह राहु ग्रह सूर्य और चंद्रमा के बिंब को ढकने का प्रयास निरंतर करता रहता था, क्योंकि पूर्व समय में वेर इसे भूला नहीं था। ऐसा समझना चाहिए। इतनी गति, इतनी दूरी से भी सूर्य और चंद्रमा के बिंब को ढकने के लिए राहु तत्पर रहता है। यह सुनकर भगवान विष्णु ने दोनों के पास अपना सुदर्शन चक्र भेज दिया। उस भयंकर चक्र में असीम ज्वाला थी। उसके दुस्सह तेज से सूर्य और चंद्रमा का मंडल चारों ओर से घिरा रहता है। राहु पास तो जा नहीं सकता, वह इनके बिंबों के सामने दूर ही रुक जाता है, फिर तुरंत लौट पड़ता है। सूर्य नमस्कार के क्या लाभ हैं? सूर्य नमस्कार करने के बहुत फायदे हैं। सूर्य नमस्कार का सबसे बड़ा फायदा यह है कि इससे व्यक्ति की छठी इंद्रिय सक्रिय हो जाती है, तनाव को दूर भगाता है।
अनिद्रा की स्थिति को ठीक करता है। शरीर में विटामिन डी की कमी पूरी हो जाती है। शरीर का पोस्चर लचीला हो जाता है। पाचन क्रिया ठीक हो जाती है। वजन को नियंत्रित करता है। त्वचा से जुड़ी सारी समस्याएं दूर हो जाती है। मासिक धर्म की अनियमितता दूर हो जाती है। शरीर में रक्त संचार में वृद्धि होती है। सूर्य मंदिर कहाँ कहाँ है? सर्वप्रथम कोणार्क मंदिर ओडिशा राज्य के कोणार्क नामक शहर में है। यही वह स्थान है जहाँ सूर्य मंदिर है। यह जगन्नाथपुरी से कुछ किलोमीटर दूर पर है। खास बात यह है कि इस मंदिर की गिनती बहुत प्रसिद्ध मंदिरों में की जाती है। सूर्य मंदिर का इतिहास। सूर्य टेम्पल का इतिहास भी कई मायनों में है। प्राचीन काल में इस मंदिर की बिरंची नारायण कहा करते थे। इसी कारण इस इलाके को अर्क कहा गया है, जिसका तात्पर्य है सूर्य। एक कहानी के अनुसार श्री कृष्ण के पुत्र सांभा को शाप के चलते कुष्ठ रोग हो गया था, जिससे छुटकारा पाने के लिए इसी मंदिर में 12 वर्ष तक कठोर तपस्या करी, जिससे सूर्य भगवान खुश हो गए। तभी से इस मंदिर की खूब ख्याति बढ़ी है। वहीं ऐतिहासिक पन्नों की तरफ गौर करें तो यह मंदिर लाल रंग के बलुआ पत्थर से बना हुआ है। साथ ही इसमें काले रंग की ग्रेनाइट का प्रयोग हुआ है। इसकी शैली कलिंग है, जिसमें सूर्य देवता को एक रथ पर विराजमान होते दिखाया गया है। इस पर पत्थर से बनी नक्काशी उभरी हुई है। वैसे तो अभी इसमें केवल एक ही घोड़ा है, लेकिन संपूर्ण मंदिर स्थल को कुल 12 जोड़ी चक्रों के साथ सात घोड़ों से खींचते हुए दिखाया गया है।
आइए अब हम सूर्य चालीसा को सुनते हैं। कनक बदन कुंडल मकर मुक्ता माला अंग, पद्मासन स्थित ध्याइये शंख चक्र के संग। जय सविता जय जयति दिवाकर, संत्राशु सप्ताश्व तिमिरहर, भानु पतंग मरीचि भास्कर, सविता हंस सुनूर विभाकर, विवस्वान आदित्य विकर्तन मार्तंड हरिरूप विरोचन, अंबरमणि खग रवि कहलाते, वेद हिरण्यगर्भ कह गाते, सहस्रांशु प्रधोतन कही कही, मुनिगण होत प्रसन्न मोद लही, अरुण सदृश सारथी मनोहर, हाकत है साता चढ़ी रथ पर, मंडल की महिमा अति न्यारी, तेज रूप केरी बलिहारी, उच्च श्रवा सदृश है जोते, देख पुरंदर लज्जित होते, मित्र मरीचि भानु अरुण भास्कर सविता सूर्य अर्क खग कलिकर पूषा रवि, आदित्य नाम ले हिरण्य गर्भाय नमः कही के, द्वादश नाम प्रेम सो गावे, मस्तक बारह बार नवावे, चार पदार्थ सो जन पावे, दुख दारिद्र अधपुंज नसावे, नमस्कार को चमत्कार यह विधि हरिहर को कृपा सार यह, सेवे भानु तुम ही मन लाही, अष्ट सिद्धि नवनिधि तेहि पाई, बारह नाम उच्चारण करते, सहस जन्म के पातक टरते, उपाखान जो करते तव जन, रिपु सो जम लहते सो ते ही छन। छन सुत जुत परिवार बढ़त है, प्रबल मोह को फंद कटत है। अर्क शीश को रक्षा करते, रवि ललाट पर नित्य बिहरते। सूर्य नेत्र पर नित्य विराजत, कर्ण देश पर दिनकर छाजत। भानु नासिका वास करहु नित, भास्कर करत सदा मुख को हित। होठ रहे परजन्य हमारे, रसना बीच तीक्ष्ण बस प्यारे। कंठ सुवर्ण रेत की शोभा, तिगम तेजस कांधे लोभा। पूषा बाहु मित्र पीठ ही पर, त्वष्टा वरुण रहम सु उष्ण कर। युगल हाथ पर रक्षा कारण, भानु मान उर शर्म सु उदर चन। बसत नाभि आदित्य मनोहर, कटि मह हंस रहत मन मुद भर। जंघा गोपति सविता बासा, गुप्त दिवाकर करत हुलासा। विवस्वान पद की रखवारी, बारह बसते नित तमहारी। सहस्त्राशु सर्वांग समहारे, रक्षा कवच विचित्र विचारे। अस जो जन अपने मन माही, भय जग बीज करहु तेहि नाही। दरिद्र कुष्ठ तेहि कबहु न व्यापे, जो जन याको मन मह जापे। अंधकार जग का जो हरता, नव प्रकाश से आनंद भरता। ग्रह गण ग्रसी न मिष्टावत जाही, कोटि बार में प्रणव ताही। मंद सदृश सुत जग में जाके, धर्म राज सम अद्भुत बाके। धन्य धन्य तुम दिनमणि देवा, किया करत सुरमुनि नर सेवा। भक्ति भाव युक्त पूर्ण नियम सो, दूर हटत सो भव के भ्रम सो। परम धन्य सो नर तनधारी, हे प्रसन्न जेही पर तम हारी। अरुण माघ मह सूर्य फाल्गुन, मधु वेदांग नाम रवि उदयन। भानु उदय वैशाख गिनावे, ज्येष्ठ इंद्र आषाढ़ रवि गावे। यम भादो आश्विन हिमरेता, कार्तिक होत दिवाकर नेता। अगहन भिन्न विष्णु है, पूसही पुरुष नाम रवि है मलमासही। भानु चालीसा प्रेम युत गावही जे नर नित्य, सुख संपत्ति लवे विविध होई सदा कृतकृत्य। आइए अब हम श्री सूर्य नारायण भगवान की आरती बोलते हैं। ओम जय कश्यप नंदन प्रभु जय कश्यप नंदन। मार्तंड रवि भानु भास्कर हरिये दुख द्वंदन प्रभु हरिये दुख द्वंदन। खग मारीच माली पारायण काटो भव फंदन। ओम जय कश्यप नंदन। सूर्य प्रभाकर नाथ दिवाकर हिमकर अधरंदन प्रभु हिमकर अधरंदन। वस्त्र आभूषण लाल बाल कर दिए रक्त चंदन। ओम जय कश्यप नंदन। अर्क अरुण सविता आदि दिनेशा गृहपति खल दंडन स्वामी गृहपति खल दंडन।
अंग विरोचन नाम तिहिर हरि अंबर मणि बंधन ओम जय कश्यप नंदन। तीनहु लोक प्रकाश आपका करते आनंदन प्रभु करते आनंदन। चीतर मल ज्योतिष कर रहे आरत कथ छंदन प्रभु जय कश्यप नंदन। ओम जय कश्यप नंदन प्रभु जय कश्यप नंदन। मार्तंड रवि भानु भास्कर हरिये दुख दंदन प्रभु हरिये दुख दंदन।
इस तरह आज हमने पौष मास का तीसरा अध्याय सुना। आशा करती हूँ यह कथा आपको जरूर पसंद आएगी और पौष मास के इस महात्म्य को सुनने का आपको संपूर्ण फल प्राप्त होगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।